पश्चिमी उत्तर प्रदेश में राजपूतों की बीजेपी से नाराजगी की खबरों के बीच 10 अप्रैल को यूपी के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने मुजफ्फरनगर के सरधना इलाके में एक बड़ी पब्लिक मीटिंग यानी जनसभा को संबोधित किया। इस पब्लिक मीटिंग में योगी ने लोगों से कहा कि जिनकी गर्मी उनकी सरकार ने निकाल दी है, उन्हें फिर से गर्म होने का मौका मत दो।
अभी जम्मू कश्मीर से आ रहा हूँ और केवल यहाँ की सभा के लिए आया हूँ, अन्यथा मेरे और भी कार्यक्रम थे। मैंने कहा नहीं, मैं जाऊँगा सरधना में, मैं इस बार जरूर जाऊँगा, चौबीसी में मैं जरूर जाऊँगा। और बहनों भाइयों, मैं इसीलिए आया हूँ आपसे कहने के लिए, जो लोग गुमराह कर रहे हैं उनके गुमराह में आने की आवश्यकता नहीं। ये लोग कभी नहीं आएँगे। फिर जाति के सौदागर उपयोग करेंगे, बाद में सौदेबाजी करके गायब हो जाएँगे। हमें किसी भी ऐसे व्यक्ति के बहकावे में नहीं आना है जिससे हमारा राष्ट्र धर्म खतरे में आए। याद रखना, इस देश के राष्ट्र धर्म को हमेशा खतरा जब भी आया है, इन्हीं लोगों के कारण आया है जिन्होंने जातीयता के आधार पर समाज के सामाजिक ताने बाने को छिन्न भिन्न किया है, हमेशा छिन्न भिन्न किया है। और बहनों और भाइयों, मैं आपको इस बात के लिए आश्वस्त करता हूँ कि कोई माए के लाल बाल बांका नहीं कर सकता है। सुरक्षा की इतनी पुख्ता व्यवस्था हमने की है यूपी के अंदर। आज आप देखते होंगे बड़े बड़े दुर्दांत माफिया और अपराधी किस कदर उनकी दुर्गति हो रही है। आप देख रहे होंगे, जिनके नाम से ही लोग कर्फ्यू जैसा माहौल होता था, आज उनकी दुर्गति क्या है हर व्यक्ति देख रहा है। इन माफिया और अपराधियों की स्थिति क्या है आप रोज सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म को उठा करके देखते होंगे। एक दुर्दांत माफिया ऐसा भी था बहनों और भाइयों, जब वह समाजवादी पार्टी की सरकार के समय चलता था तो मुख्यमंत्री हो या मुख्य न्यायाधीश, इन सब के काफिले रुक जाते थे और माफिया का काफिला निकलता था। और जब हमने कार्रवाई की उस माफिया के खिलाफ और उसको रगड़ करके कोर्ट के सामने प्रस्तुत किया तो उसकी पैंट गीली हो गई थी, उसकी पैंट गीली हो गई थी। और तब हमने कहा था उस समय उसको, हमने कहा था कानून को रौंदने वाले, आज कानून कितना बड़ा होता है यह एहसास हो रहा है कि नहीं हो रहा है। और निर्दोष लोगों को मारोगे तो मिट्टी भी नहीं मिल पाएगी। और बहनों और भाइयों, इसीलिए मैं आया हूँ आपसे कहने के लिए, देखो जिनकी गर्मी हम शांत कर चुके हैं उनको गर्म मत होने दीजिए। अब इस क्षेत्र को विकास की मुख्य धारा के साथ जुड़ने दो। उनकी सबकी गर्मी शांत हो गई है, वे गए काम से।
Yogi Adityanath मुजफ्फरनगर इसलिए पहुँचे थे क्योंकि कुछ लोग आरोप लगा रहे थे कि पश्चिमी यूपी में ठाकुरों की अनदेखी हो रही है। यूपी के इस क्षेत्र के कई जिलों में अच्छी संख्या होने के बाद भी उन्हें नजरअंदाज किया जा रहा है। मामला यह है कि मुजफ्फरनगर लोकसभा सीट से बीजेपी के उम्मीदवार डॉक्टर संजीव बालियान हैं, मेरठ लोकसभा सीट से अरुण गोविल उम्मीदवार हैं, सहारनपुर लोकसभा सीट से बीजेपी उम्मीदवार राघव लखनपाल हैं, कैराना लोकसभा सीट से प्रदीप चौधरी हैं, जबकि गाजियाबाद लोकसभा सीट से बीजेपी ने अतुल गर्ग को प्रत्याशी बनाया है। चर्चा है कि गाजियाबाद में क्षत्रिय समाज को टिकट नहीं मिलने से असंतोष है। यहां रिकॉर्ड पांच लाख वोटों से जीतने वाले जनरल वी के सिंह का टिकट काटकर अतुल गर्ग को उतारा गया है। हालांकि Yogi Adityanath ने मेरठ से लेकर मुजफ्फरनगर तक के लिए किए गए अपने तमाम कामों की लिस्ट सरधना में गिना दी।
हमें वह सरकार चाहिए जो कांवड़ यात्रा चला सके। कर्फ्यू लगाने वाली सरकार नहीं चाहिए, कर्फ्यू लगाने वाले लोग नहीं चाहिए। हम लोग इस बात को ध्यान में दें, जो लोग कर्फ्यू के पक्षधर रहे हैं, दंगा पॉलिसी जिनकी इस पूरे क्षेत्र में यहां के निर्दोष नागरिकों पर झूठे मुकदमे दर्ज करके यहां के नौजवानों के जीवन को जिन लोगों ने निगलने का काम किया था, उन लोगों को कभी माफ करने की आवश्यकता नहीं। जो ये लोग आए होंगे तमाम प्रकार की बातें कहने के लिए आए होंगे। बहनों और भाइयों, मैं आपसे एक बात और कहना चाहता हूं। आपने महाराणा प्रताप का जीवन देखा होगा। महाराणा प्रताप, जब महाराणा प्रताप की बात होती है तो भारत के स्वाभिमान की बात होती है, भारत के सम्मान की बात होती है। स्वधर्म और स्वराष्ट्र के लिए कैसा बलिदान चाहिए। सत्ता नहीं, घास की रोटी खाएंगे लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने कभी सिर नहीं झुकाएंगे। बहनों और भाइयों, जिन लोगों ने कर्फ्यू करके इस क्षेत्र में बहन बेटियों की इज्जत को नीलाम करने का काम किया था, जो लोग यहां की बेटी और व्यापारी के जीवन के लिए खतरा बन चुके थे, उन लोगों को फिर से पनपने का अवसर मत दीजिए। वे लोग आएंगे, दुम दबा करके आएंगे, बाद में गिरेबान को पकड़ करके इस पूरे क्षेत्र में फिर अव्यवस्था और अराजकता फैलाने का कार्य करेंगे। इसलिए मैं आज आपका आह्वान करने के लिए आया हूं, विकास में कोई कोताही नहीं बरती गई।
किसी भी प्रकार की कोई कोताही केंद्र और राज्य शासन ने नहीं बरतने दी। सुरक्षा के साथ कोई खिलवाड़ नहीं होने दिया। बेटी और व्यापारी को सुरक्षा का माहौल दिया। और बहनों और भाइयों, हमें व्यक्तिगत मतभेदों को दरकिनार करते हुए देश के बारे में सोचना है। देश और राष्ट्र धर्म से बढ़कर के हमारे लिए कोई कुछ नहीं हो सकता है। और यही आह्वान करने के लिए आज मैं यहाँ पर सरधना की भूमि पर आया हूँ।
हालाँकि बीजेपी ने कई सीटों पर ठाकुरों को टिकट दिया है, जिनमें मुरादाबाद से सर्वेश सिंह, लखनऊ से राजनाथ सिंह, अकबरपुर से देवेंद्र सिंह, हमीरपुर से पुष्पेंद्र सिंह, फैजाबाद से लल्लू सिंह, गोंडा से कीर्तिवर्धन सिंह, डुमरियागंज से जगदम्बिका पाल और जौनपुर से कृपा शंकर सिंह का नाम शामिल है। इसके अलावा प्रदेश में करीब 48 विधायक राजपूत या क्षत्रिय समाज के हैं, इनमें से 42 अकेले बीजेपी की ओर से हैं, जबकि यूपी में ठाकुरों का वोट लगभग सात प्रतिशत ही है।